तो एक काम करते हैं पहले आ, पहले क्यों ना स्टॉक स्पेसिफिक बात हो जाए, इंडेक्स की तो बात करेंगे।
हम्म
आ, इस समय की टॉप कॉल्स क्या होंगी आपकी स्टॉक स्पेसिफिक?
ठीक है, हम इंडेक्स पे भी वापस आएंगे, पर पहले एक लाइन कह दूं जिससे लोग कंफ्यूज ना हो जाए। निफ्टी पे आज शॉर्ट सेल सिग्नल आ गया है, बैंक निफ्टी पे पिछले बुधवार को ही आ गया था आपसे बात होने के बाद। फिर भी, फिर भी ये इंडेक्स जो है ना, ये छाछ है और मक्खन जो है वो स्टॉक से। जैसे आज भी देखिए सेंट्रल बैंक ऊपर उड़ता जा रहा है और हमने लास्ट दो तीन दिन में उसको बाई किया और हम और बाई करेंगे जैसे मौका मिलेगा। तो जो भी हमने स्टॉक स्पेसिफिक कॉल्स आपको दिए उनका इंडेक्स से लगभग ज्यादा कुछ लेना देना नहीं है। अब अगर सिम्फनी हमारा एक नया फाइव बैगर मूव ब्रेकआउट, सिम्फनी कह रहा हूं आपको, सॉरी, सारेगामा, एकदम म्यूजिकल चार्ट है ये, जो टेक्स्ट बुकिश चार्ट किसी नए टेक्निकल एनालिस्ट को सीखने मिले। आप देखिए इन दो लकीरों के बीच में एक परफेक्टेड ट्रायंगल पैटर्न बन रहा है और ये इतना बड़ा मूवर है ये स्टॉक कि इसको लॉग स्केल चार्ट पे देखे बिना पूरा पर्सपेक्टिव ही क्लियर नहीं होगा। तो अब आप, आप ये देखो कि साढ़े सत्रह रुपए से 2020 में ये स्टॉक अगर 538 तक चला गया और उसके बाद भी ये ट्रायंगल बना के ब्रेकआउट कर रहा है, तो हमने शिष्टाचार हेतु की कंजर्वेटिव बात करते हैं, एक बार अपने निवेशकों को साढ़े सात सौ, आठ सौ तक की सलाह दी है, साथ में ये कहेंगे कि साढ़े सात सौ, आठ सौ पर रिवैल्यूएट करेंगे कि ये साढ़े तीन सौ वाला स्टॉक कहीं पंद्रह सौ, सोलह सौ तो नहीं जा रहा है। और साथ में ये भी कहा है कि पंद्रह सौ, सोलह सौ पे भी बेच देना पहले से निश्चित नहीं, और भी बढ़ सकता है। तो कल को आपके ये यूट्यूब या, या एप्पल को या नेटफ्लिक्स को, जिनको भी अमेजन को कंटेंट लेने के लिए इंडिया में जो गाने हम सुनते हैं वो किसके पास है? सारेगामा के पास है। तो अनहोना पैसा बरस सकता है इस कंपनी पे। सिर्फ एक बार sharp drop in profits last एक साल में जो आया उसमें भी स्टॉक ने इतना ही हम्बल करेक्शन दिया। तो इसका निफ्टी से कोई लेना देना नहीं है। निफ्टी का पंद्रह परसेंट करेक्शन उतने दिनों में तो जब तक वो करेक्शन पूरा होगा सारेगामा पचास परसेंट भी बढ़ सकता है। तो दुनिया भर के स्टॉक्स अभी भी हैं। अब जैसे पिछले साल के जो थोड़े रंगीन से लगने वाले आईपीओज में जो धुलाई हो गई निवेशकों की, अब उनमें भी बॉटम बनने लग गया स्टॉक्स में, तो उनका निफ्टी से कोई मतलब नहीं, जब निफ्टी बढ़ रही थी वो गिरे जा रहे थे। तो आप अगर आरबी एशिया, आरबीए एशिया फूड्स को आप देखो, ये रेस्टोरेंट ब्रांड्स एशिया लिमिटेड, तो इसने एक अच्छा खासा ब्रेकआउट दे दिया इस डिक्लाइन में से और हमें लगता है वापस दो सौ दस हो जाएगा। या आप इस मैप माई इंडिया की चार्ट को देखो, ये वापस मुझे डबल होता लग रहा है, तो मैं इसके लिए निफ्टी के फेरे में पड़ के ये मुनाफे की पोजीशंस को नहीं छोड़ूंगा। ठीक है, ये ब्रेकआउट हो गया मैप माई इंडिया में, कोई भी पुल बैक इसमें आता है बाई है, उन्नीस सौ तक दो हजार तक कुछ भी जा सकता है। आप सीक्वेंट के जैसे स्टॉक को देखिए यहां पर, ये, ये जो, ये जो आज इस रेजिस्टेंस लाइन पे वीकली चार्ट है, मैं आपको डेली पे बताता हूं, अगर, अगर ये आज चौरासी का ब्रेकआउट दे देता है, साढ़े तिरासी का, तो हम निफ्टी के फेरे में पड़ के इसके इंतजार नहीं करेंगे लेने का, ये फाइव बैगर स्टॉक है। और अगर ये मार्केट करेक्शन में कोई कारण से नीचे चौसठ तक आ गया तो या तो हम तब लेंगे या एटी फोर के ऊपर लेंगे। तो निफ्टी बैंक निफ्टी का जो करेक्शन है वो एक करेक्शन है लार्ज कैप्स का, कि मार्केट बहुत डरते डरते ऊपर आया तो बिल्कुल क्वालिटी पे फोकस हो गया। अब ये जो मुनाफे की दारू अगर हम इसे कहें, जो मुनाफे का नशा है, बाजार में जो मुनाफा बना है, ये सारे छोटे स्टॉक्स में फैलता जा रहा है और लार्ज कैप्स करेक्शन करेंगे तो मैं ये लार्ज कैप्स के करेक्शन में अपनी निवेश की पोजीशंस को नहीं छोड़ सकता। बहुत से ऐसे स्टॉक्स अभी भी हैं जो घटती निफ्टी में भी हम उनको लेते जाएंगे अगले छह महीने से साल भर में डबल ट्रिपल चार गुना पैसा करने के लिए।
आपका नाम चेंज करके रॉकेट रख देता हूं मैं। सारे गामा अब साढ़े आठ परसेंट ऊपर, इस समय नौ परसेंट ऊपर सारे गामा। लेकिन निफ्ट, निफ्ट, हाँ,
अनुज, इसमें अनुज एक सावधानी, एक सावधानी स्टॉक्स में रखने की जरूरत है।
हाँ,
ये जो साढ़े आठ आठ परसेंट दस दस परसेंट बढ़ते हैं, जो स्टॉक पांच पांच गुना भाग जाएंगे छह महीने में, वो हद से ज्यादा वॉलेटाइल होते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
आपको और मुझे, मैं आपके भी बिहाफ पे सारे निवेशकों को ये सचेत करना जरूरी है कि बहुत बड़ा मुनाफा कहीं दिख रहा है तो आप बहुत बड़ा दांव नहीं लगा सकते, वहां बहुत बड़ी मुश्किल हो जाएगी। कमाने का हक उतना ही होता है सबके पास जितना उनकी बर्दाश्त करने की क्षमता होती है। समाई के अनुसार कमाई करने की कोशिश कीजिएगा। ये जो खरगोश की तरह भागने वाले स्टॉक्स है, इन पे घर बार दांव पे नहीं लगाए जा सकते। इनको थोड़ी थोड़ी मात्रा में लेकर डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो बनाइए।
सही बात कही आपने, कॉशन ज़रूरी है। देखिए ये पोर्टफोलियो का कोर हिस्सा के बजाय आप इनको थोड़ा सा डाइवर्सिफाइड तरीके से देखेंगे तो बेटर रहेगा। निफ्टी बैंक निफ्टी पर क्यों कॉशियस हैं आप सुशील, और कहाँ तक की करेक्शन देख रहे हैं आप?
सर अब, सर अब हम कॉशियस नहीं है। कॉशियस तो हम पिछले एक महीने से थे।
हम्म,
देखिए निफ्टी की चार्ट पर उनतीस
तो वो धर्मेंद्र, अब धर्मेंद्र कूदने वाले हैं।
आप धर्मेंद्र और हेमा मालिनी वाली बात ही खत्म हो गई। अब तो यहाँ बाबू भैया आ गया आपका।
हम्म,
देखिए जो हेरा फेरी पिक्चर में बाबू भैया ने बोला ना, रानी तो गई, तो मैं आपको एक चार्ट्स का भेद बताता हूं।
हम्म,
ये जो आरएसआई इंडिकेटर हम नीचे प्लॉट करके चलते हैं, आरएसआई जैसे किसी भी आप मोमेंटम इंडिकेटर को ले लो, तो कैरम बोर्ड जब बाबू भैया खेल रहे थे वो हेरा फेरी मूवी में, उससे बहुत बड़ा भेद चार्ट्स का सीखने को मिलता है। भाव अगर राजा है तो मोमेंटम रानी है, और राजा अपनी रानी के बिना अधूरा है। राजा जिद करके ऊपर सरकने की कोशिश करता जा रहा है, रानी चलने को ही तैयार नहीं है, रानी नीचे की तरफ लोअर टॉप्स बना रही है। बिना मोमेंटम का बाजार न तो नीचे न ऊपर सस्टेन हो सकता है। तो जब यहां मोमेंटम खत्म हो गया, हमने, हमने निफ्टी और बैंक निफ्टी को इस कैटेगरी में डाल दिया कि बिल्कुल धीरज के साथ इंतजार करेंगे और उस दिन बेचेंगे जिस दिन इसमें सिग्नल आएगा। तो निफ्टी में आज आया है और एक और बहुत खतरनाक पैटर्न काम कर रहा है यहाँ। ये देखिए, ये टर्मिनल ट्रायंगल इन दो लकीरों के बीच में, हिंदी में इसे कहें तो अंतिम त्रिकोण। तो किसी भी प्रणय प्रसंग में या शेयर बाजार में, रोमांस में या स्टॉक मार्केट की चार्ट्स में ट्रायंगल्स बड़े खतरनाक होते हैं। बुल भी महबूब है, बुल भी महबूब है और बेयर भी महबूब है, दोनों में से किसी की जिद नहीं चलेगी। महबूबा जिसको चुनेंगे उसकी तरफ चलना होगा। ट्रायंगल के बीच में बिल्कुल शांत रहिए। और आज निफ्टी की महबूबा ने बेयर्स का हाथ थाम लिया है, तो हमने यहाँ पे निफ्टी को शॉर्ट कर दिया आज सवेरे। और इंट्राडे में ये रिबाउंड वापस मार सकता है, 18,820 के ऊपर अगर बंद हो जाएगा तो हम शॉर्ट काट लेंगे, फिर देखेंगे कौन सा नया पैटर्न बन रहा है। पर अगर मैं लार्जर पैटर्न पे जाऊं, अगर मैं लार्जर पैटर्न पे जाऊं और थोड़ा सा रंगीन भाषा में कहने की अनुमति हो जिससे लोगों को याद रहे, तो जो इनिशियल रैली थी ना, ये हम अपने सब्सक्राइबर्स के साथ, अपने क्लाइंट्स के साथ इस भाषा में बात करते हैं कि गधे के पांव थे। और ये फाइव वेव का जो पैटर्न आ गया, जब बिल्कुल बेफाम तेजी का माहौल बन गया, ये घोड़े की नाल है। तो गधे के पांव पे अगर घोड़े की नाल को बैठा भी दोगे तो डर भी नहीं जीत सकता है। मुझे निफ्टी सोलह आठ सौ और उसके बाद और भी नीचे जाने का पूरा भय है, पूरे पैटर्न्स तैयार है, तो इसको टुकड़े टुकड़े में खेलना होगा। जो शॉर्ट आज सवेरे की उसका सौदा बढ़ाया जाएगा अठारह छह सौ के नीचे जाने पर, अठारह पचास पर हो सकता है एक बार रिबाउंड बने, फिर उसके बाद आपको ये सत्रह हजार छह सौ के लेवल को संभालना होगा। तो ये अगले तीन चार महीने का कार्यक्रम है, वो आपसे हर मंगलवार को उस बारे में बात हो जाएगी। और अगर मैं बैंक निफ्टी को टच करूं, ये देखिए वीकली चार्ट पर, और इसको भी वो technical analysis and stocks of commodities magazine में दस साल पहले मैंने पैटर्न पढ़ा था। ये डबल टॉप में इसको पापा टॉप और मम्मी टॉप आप कहेंगे। पापा जब नाराज हुए तो बैंक निफ्टी यहां तक आई, और अब मम्मी जब नाराज हो रही है ना, ये बैंक निफ्टी नीचे सैंतीस हजार तक आ जाएगी। देखिए ग्रेव, ये स्पिनिंग टॉप बना चार सप्ताह पहले, उसके बाद ये ग्रेवस्टोन दोजी बन गया, और आज ये बिल्कुल स्मैश आउट सेल है। तो अब यहाँ पे जोर से चढ़ के बेचने में तो क्या एक बार उल्टा रिबाउंड झेलना पड़ सकता है कभी भी, तो वो आप अपनी पोजीशंस को उस हिसाब से देखिए। वापस चवालीस हजार दो सौ तक कभी भी ये मार्केट जा सकती है बैंक निफ्टी की, उसमें कोई शक नहीं है, उतनी जगह रख के चलिए। पर बैंक निफ्टी में एक भी स्टॉक अब नहीं बचा है जो शॉर्ट सेल के योग्य नहीं है। एचडीएफसी, कोटक ऑलरेडी लुढ़क चुके थे। जो भी, जो भी थोड़ी सी मस्ती एक्सिस बैंक और इंडसइंड कर रहे थे उनमें स्ट्रॉन्ग सेल सिग्नल आ गया। एसबीआई ऑलरेडी लुढ़का पड़ा, आईसीआईसीआई लुढ़क गया। बैंक निफ्टी को बचाएगा कौन? तो जो बाबू भैया ने कहा ना रानी तो गई, तो बैंक निफ्टी की रानी तो गई। अब यहाँ पे मैं किसी भी हालत में तेजी का सौदा खोजूंगा नहीं, स्टॉप लॉस कटेगा तो कटेगा, हम बार बार इसको हर रिबाउंड में बेचने का ही प्रयत्न करेंगे। आप बाकी भी लार्जर निफ्टी में देखो, ये मारुति है, टीवीएस है, डीएलएफ है, इवन इंडियन होटल जैसा स्टॉक जो दोनों इंडेक्स में नहीं है, ये सब पच्चीस पच्चीस तीस तीस परसेंट घटने के लिए तैयार है। तो बहुत ज्यादा, अ, सेफ मार्केट ऊपर तक आता चला गया था। इंडिविजुअल स्टॉक्स में बड़े करेक्शन आएंगे, इंडेक्स एक एवरेज उसमें न्यूनतम आएगा। और एक देखिए बहुत बड़ी बात जिसके बिना ना, ये, ये देखिए रुपी डॉलर की चार्ट को आप देखिए, मैं रुपए की ऐसी चार्ट को देख के इंडेक्स पे तेजी करूं तो कैसे करूं?
मेरी मासूमियत 25 साल पहले खत्म हो गई, मैं बहुत ज्यादा चीजों को स्टडी करता हूं, इसलिए मैं कॉशियस होकर साइड हट जाता हूं और हम दूसरे स्टॉक्स में घुस गए। ये रूपी डॉलर की चार्ट को देखिए, एबीसीडी ट्रायंगल जो पैटर्न है, और यहां से जो रिवर्सल आ गया, ये, ये आप इसको डेली व्यू में देखिए, ये डेली व्यू में आप देखिए रूपी की चार्ट को, ये रूपी अगर जिस दिन बयासी के ऊपर गया है सीधा पिचासी छियासी हो जाएगा, तो कैसे निफ्टी सस्टेन करेगी?
हैं। जी सुशील जी। जी जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म। अच्छा सुशील जी, एक प्रश्न आप और लूंगा आपसे यहाँ पे अल्टीमेटली, क्योंकि निफ्टी और निफ्टी बैंक में मैंने आपके comment अभी सुने और जैसे कि आप कह रहे हैं कि महबूबा ने बेयर्स का हाथ थाम लिया है, एक स्पेस जो कि बहुत चला इस पूरे मूव में अप्रैल मई जून में, वो था ऑटो।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऑटो पे आपका व्यू क्या है? एक अच्छा पैसा बनाने के बाद स्टॉक्स में क्या करना चाहिए इस वक्त?
टाटा मोटर्स को छोड़ के जो ऑटो स्टॉक जी में आए शॉर्ट कर दीजिए, सबके स्टॉप लॉस अलग अलग से चलेंगे। एक टाटा मोटर्स में अभी भी एक नया हाई बनाने की जगह बची है थोड़े करेक्शन के बाद, पर मारुति हो, टीवीएस हो, हीरो मोटोकॉर्प हो, बजाज ऑटो हो, ये सब टॉप आउट हो चुके हैं। टुकड़े टुकड़े में इनके अंदर में बहुत ज्यादा नीचे का करेक्शन आने वाला है।
अच्छा प-, प-, सुशील जी, वैसे इंडिया में बिटकॉइन को लेकर काफ़ी रेगुलेशंस, और ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि हमारे रेगुलेटर्स ने एक अच्छा काम किया है कि उसको लेकर एक जो भोले भाले निवेशक हैं वो बच गए उस वॉलेटिलिटी से।
बिल्कुल।
लेकिन क्योंकि हमारा शो काफ़ी एनआरआई दर्शक भी देखते हैं, एक इस पर आपका व्यू है कि यहाँ से एक बड़ा मूव आ सकता है?
देखिए, हमने आ, जब पंद्रह हजार का ये जो लो आया था बिटकॉइन में, तो यहाँ पर आपके साथ तो टीवी पर नहीं बात होती थी, तो हमने ट्विटर पे इसका एक दस मिनट का बड़ा वीडियो बना के डाला था कि अगली चाल में लाख लाख डॉलर का भाव आ रहा है। उसमें एक पहला चरण ये कंप्लीट हो गया और ये बिल्कुल घोड़े के पांव, ये गधे के पांव नहीं है, फाइव वेव फ्रैक्टल है। ये वेव वन खत्म होकर जो पंद्रह हजार का बत्तीस हुआ, इकतीस हजार तीन सौ, और अब ये करेक्शन जो कंप्लीट हो चुका है, यहां से अब अगली चाल शुरू हो रही है कि ये तेईस चौबीस हजार वाला अब सीधे पचास बावन हजार तक चल जाएगा। तो इस बिटकॉइन से हम जो शेयर बाजार वालों को क्या जोड़ना चाहिए कि रिस्क ऑफ नहीं हुआ है संसार में, संसार में एक एडजस्टमेंट चल रहा है। Bitcoin clear cut proof of risk on है, रिस्क ऑन अलग अलग पॉकेट्स में घूम रही है, और अगर अगले तीन महीने में बिटकॉइन में बड़ी रैली आ जाती है, स्टॉक मार्केट करेक्शन करता है, तो आने वाले समय में ये पंद्रह बीस परसेंट अगर इंडेक्स घट भी गया तो ये दोनों हाथ से शेयरों को दबोच के लेने का अवसर होगा। संसार में रिस्क ऑन बिल्कुल है और अच्छे शेयरों को खोजिए। निफ्टी बैंक निफ्टी का जो ये खेल है बहुत लिमिटेड लोगों के काम की चीज है।
चलिए सुशील जी, शुक्रिया फिर जुड़ने के लिए।